हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब, I hope आप सब अच्छे होंगे, I am also very fine, दोस्तों, आज मैं आपके साथ एक बहुत ही इंट्रस्टिंग रेसिपी शेयर कर रही हूँ, और वो उस रेसिपी का नाम है, सूजी के स्टफ्ट चीले, दोस्तों मैंने सारा सामान रेडी करके रखा यह आप देखिए यह, यह देखिए दोस्तों, मैंने यह सूजी का घोल, सूजी इसमें एक कटोरी मैंने सूजी ली, और 4-5 चमच मैंने गहू का आटा लिया, और इसमें मैंने spring onion, tomato की filling डाली है, बारीक-बारीक काट कर, और अपने स्वाद के नुसार आप इसमें कोई भी कटोरी दही डाली है और इसके बाद इसमें आप निम्बू भी डाल सकते हैं और इसे अच्छी तरह से फेट कर दोस्तों आप इसे आदे घंटे 20 मिनट से आदे घंटे तक भीगने के लिए रग दीजिए और इसके बाद दोस्तों हमारा ये घोल तयार है सूजी के स्टफ ची के लिए बनाने के लिए देखिए अब मैंने उसको एक बार फिर से फेटा 20 मिनट बाद खोल को एक बार फिर से फेट कर ये देखिए तबे पर थोड़ा सा घी या तेल डाल कर ये तीन से चार चम्मच खोल मैंने डाल दिया है और ये थोड़ी देर बाद अब इसे हम पलते यह देखिए दोस्तों दोस्तों यह चीला क्योंकि स्टफ्ड है तो यह जादा पतला नहीं बनेगा लेकिन दोस्तों यह टेस्टी बहुत बनता है क्योंकि जब हम इसे खाते हैं तो इससे इसमें जो स्टफिंग भरी हुई होती है आप मैंने स्प्रिंग गनियन और टेमैटो की स्टफिंग डाली है आप इसमें कोई बारीक बारीक शिमला मिर्च गाजर कोई सब्जियां भी डाल सकते हैं उससे भी इसका स्वाद और बढ़ जाएगा यह देखें दोस्तों कितना टेस्टी यह चीला तैयार हमारा होने वाला है इसे आप नाश्टे में खा सकते हैं यह क्योंकि इसमें सब्जियां भी हैं दही भी है तो यह एक तरह से हमारा फुल अफ नूट्रियंट्स दिसस कम्प्लीट फूड यह दोस्तों बस रेडी होने वाला है इसे हम आए सर्व करते हैं यह देखें दोस्तों यह हमारा तयार है टेस्टी हल्दी सूजी का स्टफ्ध चीला और यह इसके साथ हम खाएंगे यह धनिये पुदीने की चट्नी आपको यह रेसिपी कैसी लगी दोस्तों कमेंट बॉक्स में जरूर बताईए थेंक्यू वेरी मच अपना ध्यान रखिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में